रुद्र की आहट कमरे के दरवाजे पर थी। बिस्तर पर बैठी नागिन अपने शिकार को सूंघ कर बहुत खुश हो रही थी और फिर रुद्र की दस्तक होती है कमरे में। सामने बैठी रुद्र की दुल्हन असल में एक नागिन है। इस बात से बेखबर रुद्र ड्रॉर से एक हार निकालता है और चाहत के पास आता है। आ गए तुम? और कितना इंतज़ार करोगे रुद्र? मुझ पर प्यार नहीं आ रहा क्या तुम्हें? आज हमारी सुहाग रात है। रुद्र चाहत का चेहरा सहलाता है और उसके गले में वो हार पहनाता है और उसका माथा चूम कर कहता है,
चाहत, अभी हम एक दूसरे को जानते नहीं हैं। तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम्हारे शरीर को पाने से पहले मुझे तुम्हारी आत्मा को पा लेना चाहिए और उस रोज हम मनाएँगे हमारी सुहाग रात।
चाहत ये सुनकर चौंक गई थी। आज तक इस गाँव में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि कहीं शादी हो और नागिन चाहत अपना शिकार ना करे।
आज का दिन काफ़ी बड़ा रहा ना, तुम थक गई होगी, आराम कर लो।
पर बेचैन चाहत का चेहरा देख रुद्र को कुछ अजीब लगता है। रुद्र, अगर मेरे साथ सुहागरात मनानी ही नहीं थी तो शादी क्यों की? जब ये सब करना ही नहीं था तो फिर क्यों इतनी दूर से मुझे बुलाया तुमने?
चाहत माना कि ये शादी समझौता है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि मैं तुम्हारी आबरू के साथ जो चाहे वो कर लूँ और इसके लिए मैं तुम्हें पैसे नहीं दे रहा।
चाहत ये सुनकर हिल गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे रुद्र को अपनी बातों में फंसाए और रुद्र करवट करके सो गया था। बेचारी नागिन भी करवट करके सो गई थी।
चाहत, अगर तुम लाइट्स ऑफ़ कर दोगी तो नींद जल्दी आ जाएगी, प्लीज़।
चाहत लाइट्स ऑफ़ करती है, तभी उसे खुराफात सूझती है और वो रुद्र को रिझाने के लिए जानबूझकर उसके ऊपर जा गिरती है। आह, आउच! आह, वो मेरा पाँव फिसल गया था, पर अच्छा हुआ तुम्हें छूकर ये तो पता चल ही गया कि तुम्हारी बाजुएँ कितनी मज़बूत है, रुद्र। <laughs> पर रुद्र बड़ा ही सख्त निकला, वो जरा भी पिघला नहीं और उसने चाहत को साइड कर दिया।
सो जाओ चाहत, मैं भी थक गया हूँ। और हाँ, तुम्हें शायद ये शादी बस समझौता लग रहा होगा, पर समझौता ही सही। इस दौरान तुम मेरी पत्नी ही हो और उसकी आबरू से छेड़छाड़ का हक ना बाहर वाले को है और ना ही अब मुझे खुद को। चलो अब सो जाओ जान, कल उठना भी है।
रुद्र सो जाता है। चाहत करवटें बदलती हुई रुद्र को घूर घूर के देखते हुए अपनी तड़पती जीभ फड़फड़ा रही थी। कोई बात नहीं रुद्र, तुम मेरे इस हसीन रूप के आगे टिक नहीं पाओगे। पिघलना तो तुमको पड़ेगा, आज नहीं तो कल सही। मौत तो तुम्हारे बिस्तर पर आ चुकी है, अब बस उस हसीन मौत को गले लगाना बाकी है।
<laughs>
अगर मैं चाहत के साथ सुहागरात ही नहीं मनाऊँगा तो कैसे वो मुझ पर हमला करेगी? और इस बेचारी चाहत का क्या दोष, जो इसे इस पूरे खेल में मैं चोट पहुंचाऊं? इसलिए तुम्हारा ध्यान रखना मेरी ज़िम्मेदारी है चाहत। बस अब इंतज़ार है उस नागिन का। मैं जानता हूँ नागिन, तुम अभी दूर कहीं से मुझे देख रही होगी और मुझे डसने के लिए तड़प रही होगी।
अगली सुबह चाहत देखती है कि रुद्र बिस्तर पर था ही नहीं। हम्म बहुत चालाक हो तुम हीरो। तुमसे लड़कर मज़ा तो बहुत आने वाला है। नागिन से बचने के लिए तुमने सुहागरात ही नहीं मनाई। वाह, क्या दिमाग लगाया है। ऐसे ही डेढ़ शाणों की अकड़ को डसने में मुझे मज़ा आता है। आज तुम मेरे हुस्न के जादू से बच नहीं पाओगे। करीब तो तुमको आना ही पड़ेगा। और चाहत हर रोज से ज़्यादा हसीन और सुंदर बनकर उछलते हुए बाहर आती है। रुद्र रुद्र जान, देखो ना मुझे। पर चाहत जैसे ही कमरे से बाहर आती है तो वो देखती है कि वहाँ न केवल रुद्र था, बल्कि पंचायत का पूरा जमावड़ा बिछा हुआ था। चाहत के कदम ये देखकर खुद ब खुद रुक जाते हैं और वो अपने कपड़े ठीक करती है। रुद्र उसे इशारे से बुलाता है और वो वहाँ चली जाती है।
यह है मेरी पत्नी चाहत। और चाहत, ये सरपंच जी और गाँव के कुछ ज़रूरी लोग।
पर ये सब यहाँ क्यों? आज तो हम दोनों का खास दिन होना चाहिए ना?
<laughs> माफ़ करना, चाहत इस शादी को लेकर बहुत ही एक्साइटेड है। जान, ये सब यहाँ उस खूखार नागिन के बारे में पता करने आए हैं। रुद्र बाबू, हम सब तो खुद चौंक गए हैं आपको ज़िंदा देखकर। शादी करके इतना बड़ा खतरा लिया और तब भी आप ज़िंदा बच गए। मान गए तुम्हारी बहादुरी को। इसी बहादुरी को देखकर वो नागिन कहीं तड़प रही होगी सरपंच जी। अब हमको बस इंतज़ार करना है उसकी एक चाल का, और फिर वो हमारी जकड़ में आ जाएगी। पर ऐसा तुम क्या करने वाले हो रुद्र बाबू?
ये सुनकर रुद्र मुस्कुराता है और ताली बजाता है। ताली बजाते ही एक आदमी एक लड़के को व्हील चेयर पर लेकर आता है। रुद्र उस लड़के के पास जाता है।
ये होगी मेरी चाल। माफ़ करना भाई, मैं तुमको चारे की तरह इस्तेमाल कर रहा हूँ।
सब उसे आश्चर्य से देख रहे थे।
पर ये कैसे हो सकता है?
हाँ हाँ ये कैसे हो सकता है?
जानता हूँ, आप सब यही सोच रहे हैं ना कि रमेश नागिन के उस जहरीले हमले के बावजूद कैसे बच गया? तो बस शायद शिव शंभू की भी यही मंजूरी थी। वो हम सबकी मदद करने के लिए बच ही गया। बेचारा अब कुछ बोल नहीं सकता। जहर से इसका शरीर लगभग सुन्न पड़ गया है, पर फिर भी ये मदद तो कर ही सकता है।
तभी रमेश की नज़र चाहत पर पड़ती है और वो उसका चेहरा देखकर घबरा जाता है। चाहत भी अपने शिकार को ज़िंदा देखकर अंदर ही अंदर तड़प उठती है। चाहत मन में सोचती है, ये ज़िंदा कैसे बच गया? मैं कोई काम अधूरा नहीं छोड़ती तो फिर ये ज़िंदा कैसे बच गया? रमेश की सुहाग रात पर जब उसने दुल्हन का घूंघट उठाकर उसे प्रेम आलिंगन में लेकर उसके शरीर पर हाथ फेरने लगा, तभी वहाँ नागिन दुल्हन के नाक के रास्ते से निकलकर बाहर आ गई थी।
और रमेश की गर्दन पर बैठकर उसको डसने लगी। रमेश तड़पता हुआ ज़मीन पर पड़ा था। रमेश ने गर्दन में जो चेन पहनी थी, उसके कारण नागिन का पूरा जहर उसके अंदर नहीं गया, जिसकी वजह से उसे हल्का हल्का होश अभी भी था। चाहत एक और शिकार करके बड़ी ही खुश थी। वो रमेश के शरीर से अलग होकर लड़की रूप में आकर ज़ोर से, ओफ रमेश बाबू, <laughs> ये एक चुटकी सिंदूर तो तुमको बहुत भारी पड़ गया। <laughs> तो कैसी रही इस नागिन के साथ तुम्हारी सुहाग रात? यादगार रही ना? बोलो। <laughs> बेहोश होने से पहले अपनी मूंदी आँखों से रमेश ने नागिन का चेहरा साफ़ साफ़ देख लिया था। वही नागिन रमेश के ठीक सामने खड़ी थी, जिसे देखकर रमेश की धड़कनें अब जोरों से गुलाटियाँ मारने लगी थी। वो हांफता हुआ अपना हाथ धीमे धीमे उठाता है और चाहत की ओर इशारा करने लगता है।
क्या हुआ रमेश? तुम कुछ कहना चाह रहे हो?
चाहत ये देखकर थोड़ा सकपका गई थी। इस गधे की वजह से सब काम खराब हो रहा है। अगर इसने सबको बता दिया कि मैं ही शिकारी नागिन हूँ तो फिर मैं कैसे आगे इस खेल को चालू रख सकूँगी?
रुद्र बाबू, ये रमेश आपकी पत्नी की ओर इशारा क्यों कर रहा है? मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ सरपंच जी। रमेश, तुम कुछ कहना चाह रहे हो क्या?
तभी चाहत रमेश की ओर बढ़कर उसका हाथ थाम लेती है और उसके करीब बैठकर उसका हाथ सहलाती है। कोई बात नहीं रमेश, हम सब हैं ना यहाँ। उस नागिन ने तुम्हारे साथ जो जाती की है, उसका बदला हम सब मिलकर लेंगे। बस तुम हिम्मत मत हारना। रुद्र को चाहत की इतनी समझदारी भरी बात सुनकर गर्व महसूस होता है। वो रुद्र शायद हम दोनों की नई शादी देखकर ये घबरा गया होगा। रमेश बार बार सबको बताने की कोशिश कर रहा था कि जिस नागिन को वो लोग ढूंढ रहे थे, वो तो यहीं ठीक सबके सामने खड़ी थी। चाहत रमेश का हाथ कसकर भींचती है और उसे घूर कर देखती है। ये देखकर दहशत के मारे रमेश को जोरदार अटैक आता है और वो हांफने लगता है।
अरे, इसकी हालत तो खराब हो रही है। सरपंच जी, इसे फटाफट हॉस्पिटल ले जाइए। मगर क्या ये वहाँ सुरक्षित होगा? हाँ, अस्पताल में सुरक्षा की कोई कमी नहीं होगी।
और गाँव वाले रमेश को हॉस्पिटल ले जाते हैं और रुद्र घर पर ही रुक जाता है। रुद्र चाहत की ओर देखता है। चाहत रुद्र का ऐसा कड़क चेहरा देख थोड़ी हड़बड़ा जाती है। वो उसकी ओर बढ़ता है। अ, अ, क्या हुआ रुद्र? ये ऐसे क्यों आ रहा है मेरी ओर? कहीं इसे शक तो नहीं हो गया? रुद्र आकर चाहत का माथा चूमता है
इतनी समझदार बातें करती हो, कहीं वक्त से पहले ही तुम मेरी आत्मा ना चुरा लो।
और रुद्र चाहत को सीने से लगा लेता है। रुद्र को करीब आता देख चाहत के तो मन में लड्डू फूटते ही चले जाते हैं। रुद्र चाहत की पीठ सहलाने लगता है। अब इतना प्यार कर ही रहे हो तो जरा मेरे ब्लाउज की डोरी भी खोल दो ना रुद्र।
देखो ना, मुई कहीं अटक ही गई है। रुद्र मुस्कुराकर उसकी डोरी खोल देता है और दोनों एक दूसरे की आँखों में खो जाते हैं। बेडरूम में चले रुद्र।
तुम चलो, मैं अभी आया।
और चाहत शर्माती सी बेडरूम में जाकर बिस्तर पर बैठ जाती है। बाहर खड़े रुद्र के भीतर तो कुछ और ही चल रहा था।
अगर उस नागिन को खबर लग गई है कि रमेश अभी भी ज़िंदा है तो वो अपने शिकार को लेने ज़रूर आएगी। सुना है नागिन अपना कोई भी काम अधूरा नहीं छोड़ती है।
और रुद्र बाहर चला जाता है। अंदर बैठी इंतज़ार कर रही नागिन तड़प कर दरवाजे के बाहर देखती है तो रुद्र तो वहाँ था ही नहीं। ये देखकर वो झल्ला उठती है। मगर तभी चाहत को एक बात ध्यान आती है। रुद्र को रिझाने के चक्कर में तो मैं रमेश को भूल ही गई। क्या कहा था इन मूर्खों ने कि कड़ी सुरक्षा में वो सुरक्षित है? <laughs> इस नागिन के प्रकोप से उसे कोई भी सुरक्षा नहीं बचा सकेगी। रमेश, तू तो गया। और चाहत पलक झपकते ही रमेश के कमरे में पहुँच जाती है। उधर रुद्र भी अस्पताल पहुँच गया था। रुद्र की आहट कमरे के दरवाजे पर थी। बिस्तर पर बैठी नागिन अपने शिकार को सूंघ कर बहुत खुश हो रही थी और फिर रुद्र की दस्तक होती है कमरे में। सामने बैठी रुद्र की दुल्हन असल में एक नागिन है। इस बात से बेखबर रुद्र ड्रॉर से एक हार निकालता है और चाहत के पास आता है। आ गए तुम? और कितना इंतज़ार करोगे रुद्र? मुझ पर प्यार नहीं आ रहा क्या तुम्हें? आज हमारी सुहाग रात है। रुद्र चाहत का चेहरा सहलाता है और उसके गले में वो हार पहनाता है और उसका माथा चूम कर कहता है।
चाहत, अभी हम एक दूसरे को जानते नहीं हैं। तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि तुम्हारे शरीर को पाने से पहले मुझे तुम्हारी आत्मा को पा लेना चाहिए और उस रोज हम मनाएँगे हमारी सुहागरात।
चाहत ये सुनकर चौंक गई थी। आज तक इस गाँव में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि कहीं शादी हो और नागिन चाहत अपना शिकार ना करे।
आज का दिन काफ़ी बड़ा रहा ना, तुम थक गई होगी, आराम कर लो।
पर बेचैन चाहत का चेहरा देख रुद्र को कुछ अजीब लगता है। रुद्र, अगर मेरे साथ सुहागरात मनानी ही नहीं थी तो शादी क्यों की? जब ये सब करना ही नहीं था तो फिर क्यों इतनी दूर से मुझे बुलाया तुमने?
चाहत माना कि ये शादी समझौता है, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि मैं तुम्हारी आबरू के साथ जो चाहे वो कर लूँ और इसके लिए मैं तुम्हें पैसे नहीं दे रहा।
चाहत ये सुनकर हिल गई थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे रुद्र को अपनी बातों में फंसाए और रुद्र करवट करके सो गया था। बेचारी नागिन भी करवट करके सो गई थी।
चाहत, अगर तुम लाइट्स ऑफ़ कर दोगी तो नींद जल्दी आ जाएगी, प्लीज़।
चाहत लाइट्स ऑफ़ करती है, तभी उसे खुराफात सूझती है और वो रुद्र को रिझाने के लिए जानबूझकर उसके ऊपर जा गिरती है। आह, आउच! आह, वो मेरा पाँव फिसल गया था, पर अच्छा हुआ तुम्हें छूकर ये तो पता चल ही गया कि तुम्हारी बाजुएँ कितनी मज़बूत है। रुद्र। <laughs> पर रुद्र बड़ा ही सख्त निकला। वो जरा भी पिघला नहीं और उसने चाहत को साइड कर दिया।
सो जाओ चाहत, मैं भी थक गया हूँ। और हाँ, तुम्हें शायद ये शादी बस समझौता लग रहा होगा, पर समझौता ही सही। इस दौरान तुम मेरी पत्नी ही हो और उसकी आबरू से छेड़छाड़ का हक ना बाहर वाले को है और ना ही अब मुझे खुद को। चलो अब सो जाओ जान, कल उठना भी है।
रुद्र सो जाता है। चाहत करवटें बदलती हुई रुद्र को घूर घूर के देखते हुए अपनी तड़पती जीभ फड़फड़ा रही थी। कोई बात नहीं रुद्र, तुम मेरे इस हसीन रूप के आगे टिक नहीं पाओगे। पिघलना तो तुमको पड़ेगा, आज नहीं तो कल सही। मौत तो तुम्हारे बिस्तर पर आ चुकी है। अब बस उस हसीन मौत को गले लगाना बाकी है। <laughs>
अगर मैं चाहत के साथ सुहागरात ही नहीं मनाऊँगा तो कैसे वो मुझ पर हमला करेगी? और इस बेचारी चाहत का क्या दोष जो इसे इस पूरे खेल में मैं चोट पहुंचाऊं। इसलिए तुम्हारा ध्यान रखना मेरी ज़िम्मेदारी है चाहत। बस अब इंतज़ार है उस नागिन का। मैं जानता हूँ नागिन, तुम अभी दूर कहीं से मुझे देख रही होगी और मुझे डसने के लिए तड़प रही होगी।
अगली सुबह चाहत देखती है कि रुद्र बिस्तर पर था ही नहीं। हम्म बहुत चालाक हो तुम हीरो। तुमसे लड़कर मज़ा तो बहुत आने वाला है। नागिन से बचने के लिए तुमने सुहागरात ही नहीं मनाई। वाह, क्या दिमाग लगाया है। ऐसे ही डेढ़ शाणों की अकड़ को डसने में मुझे मज़ा आता है। आज तुम मेरे हुस्न के जादू से बच नहीं पाओगे। करीब तो तुमको आना ही पड़ेगा। और चाहत हर रोज से ज़्यादा हसीन और सुंदर बनकर उछलते हुए बाहर आती है। रुद्र रुद्र जान, देखो ना मुझे। पर चाहत जैसे ही कमरे से बाहर आती है तो वो देखती है कि वहाँ न केवल रुद्र था, बल्कि पंचायत का पूरा जमावड़ा बिछा हुआ था। चाहत के कदम ये देखकर खुद ब खुद रुक जाते हैं और वो अपने कपड़े ठीक करती है। रुद्र उसे इशारे से बुलाता है और वो वहाँ चली जाती है।
यह है मेरी पत्नी चाहत, और चाहत ये सरपंच जी और गाँव के कुछ ज़रूरी लोग।
पर ये सब यहाँ क्यों? आज तो हम दोनों का खास दिन होना चाहिए ना?
<laughs> माफ़ करना, चाहत इस शादी को लेकर बहुत ही एक्साइटेड है। जान, ये सब यहाँ उस खूंखार नागिन के बारे में पता करने आए हैं। रुद्र बाबू, हम सब तो खुद चौंक गए हैं आपको ज़िंदा देखकर। शादी करके इतना बड़ा खतरा लिया और तब भी आप ज़िंदा बच गए। मान गए तुम्हारी बहादुरी को। इसी बहादुरी को देखकर वो नागिन कहीं तड़प रही होगी सरपंच जी। अब हमको बस इंतज़ार करना है उसकी एक चाल का और फिर वो हमारी जकड़ में आ जाएगी। पर ऐसा तुम क्या करने वाले हो रुद्र बाबू?
ये सुनकर रुद्र मुस्कुराता है और ताली बजाता है। ताली बजाते ही एक आदमी एक लड़के को व्हील चेयर पर लेकर आता है।
रुद्र उस लड़के के पास जाता है।
ये होगी मेरी चाल। माफ़ करना भाई, मैं तुमको चारे की तरह इस्तेमाल कर रहा हूँ।
सब उसे आश्चर्य से देख रहे थे।
पर ये कैसे हो सकता है?
हाँ हाँ ये कैसे हो सकता है?
जानता हूँ, आप सब यही सोच रहे हैं ना कि रमेश नागिन के उस जहरीले हमले के बावजूद कैसे बच गया? तो बस शायद शिव शंभू की भी यही मंजूरी थी। वो हम सबकी मदद करने के लिए बच ही गया। बेचारा अब कुछ बोल नहीं सकता। जहर से इसका शरीर लगभग सुन्न पड़ गया है, पर फिर भी ये मदद तो कर ही सकता है।
तभी रमेश की नज़र चाहत पर पड़ती है और वो उसका चेहरा देखकर घबरा जाता है। चाहत भी अपने शिकार को ज़िंदा देखकर अंदर ही अंदर तड़प उठती है। चाहत मन में सोचती है, ये ज़िंदा कैसे बच गया? मैं कोई काम अधूरा नहीं छोड़ती तो फिर ये ज़िंदा कैसे बच गया? रमेश की सुहाग रात पर जब उसने दुल्हन का घूंघट उठाकर उसे प्रेम आलिंगन में लेकर उसके शरीर पर हाथ फेरने लगा, तभी वहाँ नागिन दुल्हन के नाक के रास्ते से निकलकर बाहर आ गई थी और रमेश की गर्दन पर बैठकर उसको डसने लगी। रमेश तड़पता हुआ ज़मीन पर पड़ा था। रमेश ने गर्दन में जो चेन पहनी थी, उसके कारण नागिन का पूरा जहर उसके अंदर नहीं गया, जिसकी वजह से उसे हल्का हल्का होश अभी भी था। चाहत एक और शिकार करके बड़ी ही खुश थी। वो रमेश के शरीर से अलग होकर लड़की रूप में आकर ज़ोर से, ओफ, ओ रमेश बाबू, <laughs> ये एक चुटकी सिंदूर तो तुमको बहुत भारी पड़ गया। <laughs> तो कैसी रही इस नागिन के साथ तुम्हारी सुहाग रात? यादगार रही ना? बोलो। <laughs> बेहोश होने से पहले अपनी मूंदी आँखों से रमेश ने नागिन का चेहरा साफ़ साफ़ देख लिया था। वही नागिन रमेश के ठीक सामने खड़ी थी, जिसे देखकर रमेश की धड़कनें अब जोरों से गुलाटियाँ मारने लगी थी। वो हांफता हुआ अपना हाथ धीमे धीमे उठाता है और चाहत की ओर इशारा करने लगता है।
क्या हुआ रमेश? तुम कुछ कहना चाह रहे हो?
चाहत ये देखकर थोड़ा सकपका गई थी। इस गधे की वजह से सब काम खराब हो रहा है। अगर इसने सबको बता दिया कि मैं ही शिकारी नागिन हूँ तो फिर मैं कैसे आगे इस खेल को चालू रख सकूँगी?
रुद्र बाबू, ये रमेश आपकी पत्नी की ओर इशारा क्यों कर रहा है? मैं भी नहीं समझ पा रहा हूँ सरपंच जी। रमेश, तुम कुछ कहना चाह रहे हो क्या?
तभी चाहत रमेश की ओर बढ़कर उसका हाथ थाम लेती है और उसके करीब बैठकर उसका हाथ सहलाती है। कोई बात नहीं रमेश, हम सब हैं ना यहाँ। उस नागिन ने तुम्हारे साथ जो जाती की है, उसका बदला हम सब मिलकर लेंगे। बस तुम हिम्मत मत हारना। रुद्र को चाहत की इतनी समझदारी भरी बात सुनकर गर्व महसूस होता है। वो रुद्र शायद हम दोनों की नई शादी देखकर ये घबरा गया होगा। रमेश बार बार सबको बताने की कोशिश कर रहा था कि जिस नागिन को वो लोग ढूंढ रहे थे, वो तो यहीं ठीक सबके सामने खड़ी थी। चाहत रमेश का हाथ कसकर भींचती है और उसे घूर कर देखती है।
ये देखकर दहशत के मारे रमेश को जोरदार अटैक आता है और वो हाँफने लगता है।
अरे, इसकी हालत तो खराब हो रही है। सरपंच जी, इसे फटाफट हॉस्पिटल ले जाइए। मगर क्या ये वहाँ सुरक्षित होगा? हाँ, अस्पताल में सुरक्षा की कोई कमी नहीं होगी।
और गाँव वाले रमेश को हॉस्पिटल ले जाते हैं और रुद्र घर पर ही रुक जाता है। रुद्र चाहत की ओर देखता है। चाहत रुद्र का ऐसा कड़क चेहरा देख थोड़ी हड़बड़ा जाती है। वो उसकी ओर बढ़ता है। अ, अ, क्या हुआ रुद्र? ये ऐसे क्यों आ रहा है मेरी ओर? कहीं इसे शक तो नहीं हो गया? रुद्र आकर चाहत का माथा चूमता है
इतनी समझदार बातें करती हो, कहीं वक्त से पहले ही तुम मेरी आत्मा ना चुरा लो।
और रुद्र चाहत को सीने से लगा लेता है। रुद्र को करीब आता देख चाहत के तो मन में लड्डू फूटते ही चले जाते हैं। रुद्र चाहत की पीठ सहलाने लगता है। अब इतना प्यार कर ही रहे हो तो जरा मेरे ब्लाउज की डोरी भी खोल दो ना रुद्र। देखो ना, मुई कहीं अटक ही गई है। रुद्र मुस्कुराकर उसकी डोरी खोल देता है और दोनों एक दूसरे की आँखों में खो जाते हैं। बेडरूम में चले रुद्र।
तुम चलो, मैं अभी आया।
और चाहत शर्माती सी बेडरूम में जाकर बिस्तर पर बैठ जाती है। बाहर खड़े रुद्र के भीतर तो कुछ और ही चल रहा था
अगर उस नागिन को खबर लग गई है कि रमेश अभी भी ज़िंदा है तो वो अपने शिकार को लेने ज़रूर आएगी। सुना है नागिन अपना कोई भी काम अधूरा नहीं छोड़ती है।
और रुद्र बाहर चला जाता है। अंदर बैठी इंतज़ार कर रही नागिन तड़प कर दरवाजे के बाहर देखती है तो रुद्र तो वहाँ था ही नहीं। ये देखकर वो झल्ला उठती है। मगर तभी चाहत को एक बात ध्यान आती है। रुद्र को रिझाने के चक्कर में तो मैं रमेश को भूल ही गई। क्या कहा था इन मूर्खों ने कि कड़ी सुरक्षा में वो सुरक्षित है? <laughs> इस नागिन के प्रकोप से उसे कोई भी सुरक्षा नहीं बचा सकेगी। रमेश, तू तो गया। और चाहत पलक झपकते ही रमेश के कमरे में पहुँच जाती है। उधर रुद्र भी अस्पताल पहुँच गया था। रुद्र रमेश के कमरे की ओर बढ़ रहा था और चाहत रमेश के करीब जाती है। रमेश चाहत को देखकर घबरा रहा था। तो जैसे मर्दों को अय्याशी करने के लिए एक अच्छा खिलौना मिल जाता है ना, जिसे तुम सब पत्नी कहते हो तो पहचाना इस पुरानी पत्नी को। अरे बाबा, नहीं पहचाना क्या? मैं ही हूँ वो नागिन। वो सुहागरात भूल गए क्या? <laughs> और चाहत नागिन में बदलकर रमेश के सीने पर कुंडली मारकर बैठ जाती है। मगर नागिन के डसने से पहले ही रमेश की मौत दिल का दौरा पड़ने से हो जाती है। <laughs> तू तो बहुत कच्चा खिलाड़ी निकला रमेश। चाहत उसके पास से हटकर ज़मीन पर आकर नागिन से मानव रूप में आई थी कि तभी रुद्र कमरे का दरवाज़ा खोल देता है और वो रमेश के कमरे में चाहत को पाकर एकदम हैरान हो गया। रुद्र को देखकर चाहत के चेहरे का भी रंग उड़ गया था।
चाहत तुम यहाँ? क्यों? कैसे?
रुद्र, वो मैं मैं वो तभी नर्स आकर रमेश को देखती है तो वो मरा हुआ था। रुद्र रमेश को देखता है और फिर चाहत की ओर देखता है। तभी रमेश की माँ आकर अपनी छाती पीटते हुए विलाप करती है। अरे राम रे, खा गई रे, एक बार फिर से मेरे छोरे को खा गई। वो मुई नागिन, अरे नागिन, तेरे फन में कीड़े पड़ जाएँ, तुझे चैन कभी ना मिले। आखिर क्या बिगाड़ा था मेरे फूल ने तेरा, जो मेरी पूरी बगिया उजाड़ गई। रुद्र को कुछ ना कुछ अजीब ही लग रहा था।
एक मिनट काकी, उस नागिन को भला बुरा कहने से पहले मेरी बात सुन लीजिए। माना कि वो नागिन आप सबकी गालियों के लायक है, मगर रमेश को उस नागिन ने नहीं मारा। रमेश के शरीर पर कहीं भी नागिन के डसने के निशान नहीं है और ना ही इसका शरीर नीला पड़ा है। इसका मतलब है कि वो नागिन यहाँ आई ही नहीं थी।
ये देखकर चाहत की जान में जान आती है और वो झट से रुद्र का हाथ थाम कर बोल पड़ती है। हाँ रुद्र, पक्का वो नागिन आई ही नहीं होगी। मैं खुद तुम्हें यहाँ ढूंढते हुए आई थी। तुम मुझे घर अकेला छोड़ गए थे ना? और जब यहाँ आई तो रमेश। चाहत अपने नागिन के आँसू निकालकर रुद्र के सीने से लग जाती है। बेटा, मेरा बेटा वैसे भी बस लाश की तरह ही जी रहा था, पर तेरी तो नई गृहस्थी है। जा, बहू को घर ले जा। बेचारी ये सब देखकर डर गई है बहुत। और रुद्र चाहत को घर ले आता है और उसे कमरे में ले जाकर प्यार से चुप कराता है।
तुमको वहाँ आने की क्या दरकार थी चाहत? अब देखो, तुम्हें क्या कुछ नहीं देखना पड़ गया। चलो यहीं रुको, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाता हूँ।
पर तभी चाहत उससे लिपट जाती है और उसे कहीं भी जाने से मना कर देती है। नागिन ने नकली आंसुओं की बाढ़ तो ला ही दी थी, पर देखना ये था कि रुद्र उसमें बहता है या नहीं। आप बताइए, आपको क्या लगता है? रुद्र चाहत को बच्चों की तरह रोता देख उसके आंसुओं को चूम लेता है और आखिरकार वो पल आ ही जाता है जिसके लिए चाहत इस घर में आई थी। रुद्र और चाहत के बीच नजदीकियाँ बढ़ गई थी और उस दिन शुरू होता है रुद्र और नागिन की सुहागरात का मंजर।
और जब रुद्र आँखें मूंदे चाहत को प्यार करता है तो अचानक चाहत एक नागिन में बदल जाती है और रुद्र की गर्दन को डस देती है।
आ, आउच!
वो अपनी आँखें खोलता है तो वहाँ चाहत नहीं, बल्कि एक नागिन थी। रुद्र नागिन को हाथ से झटक कर फेंकता है, पर वो उछलकर फिर से रुद्र की गर्दन पर जा बैठती है। नागिन उस पर एक और हमला करती है। मेरे इस वार से तो तू नहीं बच पाएगा लड़के। मगर रुद्र पर नागिन के एक भी हमले का असर नहीं हो रहा था। ये देखकर वो हैरान हो गई थी। तभी रुद्र ने पास के ड्रॉर को खोलकर लाइटर जलाया और नागिन के चेहरे के पास कर दिया। नागिन आग देखकर जाने लगी। तभी रुद्र ने उस पर जलता लाइटर फेंक दिया, जिससे नागिन का शरीर जलने लगा था। वो छटपटाती हुई किचन में पानी के बर्तन में जा बैठती है। नागिन समझ गई थी कि इस बार उसका शिकार उसके टक्कर का ही है। मेरे इतने वार के बावजूद भी इस पर कोई असर क्यों नहीं हो रहा प्रभु? ये कैसी नाग लीला रचा रहा है तू? रुद्र अपनी साँसें बटोर कर चाहत का ख्याल करता है।
जब यहाँ चाहत थी तो अचानक वो नागिन कैसे मेरे इतने करीब आ गई? चाहत चाहत कहाँ है? चाहत चाहत कहाँ हो तुम?
रसोई में बैठी नागिन रुद्र की आवाज़ सुनकर घबरा जाती है। ना इसको मार सकी, ना किया एक और मर्द का शिकार। ऊपर से पूरे नाटक का भांडा भी फूट ही जाना है। ऐसे में फिर मुझे कब इस रुद्र को मारने का मौका मिलेगा? कहता है कि मैं तुम्हारी आत्मा को प्यार करना चाहता हूँ और तीन दिन नहीं हुए शादी को सीधे जिस्म को प्यार करने लगा। बड़ी बड़ी बातें, बड़े लड्डू खाते, हाँ? और जैसे ही रुद्र नागिन को ढूंढता हुआ बाहर आता है, नागिन नज़र बचाकर बेडरूम में घुसकर मानव रूप में आ जाती है और बेड के पास ज़मीन पर लेटकर बेहोश होने का नाटक करती है। नागिन रूप में लाइटर की आग से नागिन जहाँ जहाँ जली थी, चाहत के भी हाथ पर भयंकर जलने के निशान हो जाते हैं। रुद्र आकर चाहत को ज़मीन पर बेहोश पाता है और उसे होश में लाता है। होश में आते ही रुद्र उसे सीने से लगा लेता है।
कहाँ थी तुम? कितना परेशान हो गया था मैं तुम्हारे लिए, पर तुम यहाँ बिस्तर के नीचे कैसे?
पता नहीं रुद्र, मैं जब तुम्हारी बाहों में थी तो अचानक ऐसे लगा कि जैसे पीछे से किसी ने मेरे सर पर वार किया हो और मैं बिस्तर से गिरकर बेहोश हो गई।
हाँ वो वही नागिन थी जिसने तुम्हें चोट पहुंचाई।
तभी रुद्र की नज़र उसकी जली हुई चोटों पर पड़ती है।
चाहत ये कैसे हो गया? ये हाथ इतना कैसे जल गया?
वो पता नहीं मुझे, बेहोशी में ऐसा लगा जैसे किसी ने मुझ पर जलता अंगारा फेंक दिया हो।
ओ चाहत, मुझे माफ़ करना। वो उस नागिन को भगाते हुए मेरी ही वजह से तुमको चोट पहुँच गई।
ओ जान, मेरी छोड़ो ना, पर यहाँ सच में वो नागिन आई थी क्या? फिर तो उसने तुमको चोट पहुंचाई होगी। तुम तुम ठीक तो? रुद्र चाहत की बात सुनकर अपने गले में पहनी शिव माला को चूमता है और मुस्कुराता है।
काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त है महाकाल का, बम भोले।
रुद्र बहुत बड़ा शिव भक्त था, जिस वजह से महाकाल की बनाई नागिन खुद रुद्र का कुछ नहीं बिगाड़ पाई। मगर अब ये बात नागिन के लिए अहम की बात बन चुकी थी। रुद्र और चाहत एक साथ चिपक कर सो जाते हैं। नींद दोनों को ही नहीं आ रही थी। ये सब आखिर हो क्या रहा है? मैं रुद्र को मारने आई थी या उसकी पत्नी बनकर यहाँ रहने? पर मैं यहाँ से भाग भी तो नहीं सकती हूँ। पर फिर भी मैं भाग क्यों नहीं रही हूँ? मैं आखिर यहाँ हूँ क्यों? कपिल, क्या ये सब तुम कर रहे हो? और बोलते बोलते नागिन की आँखों में आँसू छलक आते हैं। उधर रुद्र भी बेचैन सा बस घड़ी की टिक टिक ही सुन रहा था।
आज तुम मेरे हाथ लगी गई थी नागिन, पर शायद अब तुम ज़्यादा दूर हो नहीं मुझसे।
अगली सुबह चाहत के उठने से पहले ही रुद्र उसके लिए बिस्तर में ही नाश्ता बनाकर लेकर आता है।
गुड मॉर्निंग आमची नागिन नगरी, इनसे मिलिए, ये है आप सब में सबसे हसीन, सबसे खूबसूरत मेरी चाहत, जो नागिन तो नहीं है, मगर तुम सबसे कहीं ज़्यादा जहरीली और नशीली है। हम्म अब इस चाय को पीकर झूठा कर दो और मुझे भी अपना विष पिला दो। <laughs>
<laughs> रुद्र, तुम भी ना। और रुद्र चाहत के जख्मों पर मलहम लगाता है। ऐसा करते हुए चाहत बस रुद्र का चेहरा देखते ही जा रही थी। यूँ लग रहा था जैसे रुद्र न केवल चाहत के बाहरी जख्मों को छू रहा है, बल्कि इस कठोर नागिन की आत्मा को भी सहला रहा था। चाहत की आँखों से आँसू छलक कर चाय के कप में जा गिरा। ये देख रुद्र फटाक से आँसू वाली चाय गटक जाता है। अरे रुद्र, ये क्या?
हाँ अब तुम्हारे नमकीन आँसू के घुलने से बन गई ना मेरी चाय एकदम मीठी। तुम हँसते हुए अच्छी लगती हो, पागल, रोते हुए नहीं।
तुम कुछ अलग हो रुद्र। आज तक जितने भी मर्द थे उन सब में अलग।
जितने भी मर्द थे, यानी कि कितने मर्द थे और कौन?
चाहत अपनी बात संभाल पाती कि तभी दरवाजे की घंटी बजती है और रुद्र उठकर चला जाता है। ए लड़की, तू अभी क्या कर रही थी? इतना गुस्सा आ रहा ना खुद पर। फोकस चाहत, फोकस। यहाँ इस गाँव में कोई भी मर्द अच्छा नहीं है, कोई भी नहीं। ये रुद्र भी नहीं, कहीं ना कहीं इसके अंदर का शैतान भी छिपा हुआ है। जैसे ही मैं उसे बाहर निकालूँगी तब महाकाल भी इसको मेरे वार से नहीं बचा सकते हैं। रुद्र दरवाज़ा खोलता है तो दरवाजे पर छोटे छोटे कपड़ों में एक हसीना खड़ी थी।
Yes, how may I help you?
Hello, मेरा नाम माया है, मैं यहाँ नई शिफ्ट हुई हूँ। आसपास आपके घर के अलावा कुछ नज़र आया नहीं तो I just came here. Rudra Maya से बहुत अच्छी तरह से बात करता है। लड़की की हँसी की आवाज़ सुनकर चाहत बाहर झाँक कर देखती है तो माया उसे भी हेलो कहती है। चलो रुद्र, अच्छा लगा मिलकर, and you have a very pretty wife. Maya जाते हुए रुद्र से हाथ मिलाते हुए उसके गाल पर किस करती है और रुद्र मुस्कुरा देता है। ये देखकर चाहत को जलन जैसी फीलिंग होने लगती है। तभी पंचायत के कुछ लोग घर में आते हैं तो रुद्र चाहत को अंदर जाने के लिए कह देता है।
रुद्र बाबू, आपके प्लान में कोई प्रोग्रेस है या नहीं? हाँ बाबू, उस नागिनवा के डर से हमहू भी हमार बड़ा बिटवा की शादी नहीं कर सकत। मेरा बेटा भी तीस बरस का घर में कुंवारा रह गया है।
पर मेरे को तो एक बात समझ नहीं आती जी, वो नागिन सिर्फ़ मर्दों का ही शिकार क्यों करती है, औरतों का क्यों नहीं? क्या उसे औरतों से कोई खतरा नहीं लगता क्या?
सही कहा बहन जी, लगता है अब तो सब बिटवा लोगों को जनानियों वाली साड़ियाँ पहना देनी चाहिए, वही बचाव है। या फिर लड़के लोग भी दुल्हन के कपड़ों में ही शादी करें तो शायद बचे। <laughs> बहुत जल्द सबकी चिंताएँ खत्म हो जाएँगी। मैं बीमारी को दवाई देकर ठीक करने की बजाय जड़ से मिटाने में विश्वास करता हूँ और आज उस बीमारी को मैंने करीब से छूकर महसूस किया है। वो खुद मेरे घर तक चलकर आई। मैं जान गया हूँ कि वो कौन है। आप सब अब जाइए।
सब चले जाते हैं। चाहत छिपकर सबकी बातें सुन रही थी। ओह, मर्दों के शिकार पर सवाल उठ रहे हैं, तो अब मैं एक डायन का शिकार भी कर ही देती हूँ। और वो डायन कौन है आप सभी जानते ही हैं। दूसरों के पति पर डोरे डालने वाली डायन। तू तो गई। चाहत नागिन रूप में बदलकर खिड़की से बाहर चली जाती है और उधर माया के घर की घंटी बजती है।
मैं जानता हूँ कि तुम मेरे आसपास ही हो नागिन, और वो तुम ही हो चाहत।
रुद्र चाहत का सच जानता था, मगर कब से? तो पिछले भाग में आपने देखा कि खेल खेलने खुद आई नागिन चाहत का शिकार करने को तो रुद्र ही बेताब था। नागिन सोच रही थी कि वो रुद्र को छल रही है, मगर असलियत में तो वो रुद्र था जो नागिन के सामने सब सच जानते हुए भी नाटक करता हुआ उसे ही छल रहा था। लुका छुपी के इस खेल में क्या रुद्र कर पाएगा इस नागिन का शिकार, या फिर कहीं वो खुद बन बैठेगा नागिन का शिकार? जानने के लिए देखिए नागिन की सुहागरात का हमारा आज का एपिसोड। अब आगे।
रुद्र चाहत के इरादों को भली भांति भांप गया था।
मैं जानता हूँ चाहत, तुम पर कोई शक ना करे, इसलिए तुम ही सबसे बेचारी बनने वाली हो। मगर मैं भी देखना चाहता हूँ कि आखिर तुम्हारी चाल किस हद तक जा सकती है। मैं हमेशा ही तुम्हारे हमले के लिए तैयार रहूँगा चाहत। <laughs>
मगर रुद्र को अंदाज़ा भी नहीं था कि उसके प्लान का अंजाम वो पड़ोसन माया भुगतने वाली है। चाहत माया के घर के बाहर खड़ी होकर अंदर ताक झाँक किए जा रही थी। माया अंदर आईने के सामने बन ठन रही थी। देखो तो दूसरों के पति पर डोरे डालने के बाद कैसे चेहरे पर ग्लो चमक रहा है इस डायन के। पोत चुड़ैल और क्रीम पाउडर पोत ले, तुझे तो मैंने डसकर सफ़ेद से नीला ना बना दिया तो मेरा नाम नागिन चाहत नहीं, कपिल की कसम। <laughs> तभी माया को चाहत की भयानक हँसी सुनकर संदेह हो जाता है और वो दरवाज़ा खोलती है। अरे, यहाँ तो कोई भी नहीं है, फिर इतनी ज़ोर से हंसा कौन था? माया जब इधर उधर देख रही थी तो चाहत उसके ठीक पीछे खड़ी होकर अपनी नागिन की जीभ फुफकारते हुए मुस्कुरा रही थी। माया दरवाज़ा बंद कर पलटती है तो उसके पीछे चाहत नहीं थी। वो फिर से अपने काम में मग्न होकर आईने के सामने खड़ी हो जाती है। ला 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 ला। ला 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 ला। हम्म हाँ। तभी माया को उसके कानों में उसकी गुनगुनाती हुई धुन के दोहराने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। माया घबराकर चुप हो जाती है। अचानक आईने में नज़र आ रहे पीछे रखे सोफे पर उसकी नज़र पड़ती है। वो देखती है कि सोफे पर तो रुद्र की पत्नी चाहत बैठी है, जो उसे घूर कर देख रही है और धीमा धीमा मुस्कुरा भी रही है। तुम तो रुद्र की पत्नी हो ना? चाहत, पर तुम अंदर कैसे आई? दरवाज़ा तो बंद था। हम्म दरवाजे तो अक्सर बंद ही रहते हैं, पर तुझ जैसी जिद्दी घुसपैठिए इस अनचाही खिड़की को खुलवाने की कोशिश करते ही हैं। चाहत आंधी की गति से उठकर माया के चेहरे के ठीक सामने खड़ी होकर उसकी आँखों में आँखें डालकर उसे घूरे जा रही थी। ये तुम क्या कर रही हो चाहत? मैंने कोई दरवाज़ा नहीं खटखटाया। मैं तो घर से बाहर भी नहीं जाती हूँ। कोई बात नहीं माया बेब्स, जो लोग बाहर नहीं जा पाते वो एक दिन अंदर ही दफन हो जाते हैं। और इतना बोलकर चाहत माया की गर्दन पर अपनी जीभ पटकती है और उसे डस लेती है। माया के शरीर में बिजली की गति से जहर फैल गया था। उसका दम घुट रहा था। वो अपनी गर्दन थामते हुए ज़मीन पर आ गिरती है। उसके मुँह से ढेरों झाग निकल रहे थे। ये देख चाहत के चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। तभी चाहत के अंतर्मन से आवाज़ आती है, क्या ये सही किया तूने? किसी औरत का कत्ल करना तो कभी तय ही नहीं था।
एक बेगुनाह की हत्या करके इस पाप से कैसे बचेगी चाहत? हाँ? पाप? नहीं, ये कोई पाप नहीं है। इसके इरादे नेक नहीं थे। ये कोई भली औरत नहीं थी। ये मुझे किसी पुराने जख्म की याद दिला रही थी और ऐसे जख्मों पर मलहम नहीं लगाते, बल्कि शरीर का वो हिस्सा ही काट डालते हैं। <laughs> तो मैंने भी बस उसे काट डाला। बात तो ये है कि तू जल उठी थी, अंदर तक। रुद्र के जितना करीब तू जाना चाह रही थी, उतना करीब जाने में इसे बस चंद सेकंड लगी थी। ये देख, तुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। ये हत्या कोई बदले की हत्या नहीं है, ना ही ये पुण्य और पाप की हत्या है। ये हत्या है जलन की, डर की। एक पत्नी की ईर्ष्या ने की है ये हत्या। कहीं ऐसा तो नहीं कि तू रुद्र को सचमुच ही अपना पति मान बैठी है? नहीं, बकवास मत करो तुम, चुप हो जाओ। नहीं नहीं नहीं, ये सच नहीं है। मुझे उस दो कौड़ी के मानव से कोई लगाव नहीं है। मैं तो बस एक मौके की तलाश में हूँ, जब मैं उसे खत्म कर दूँगी। रुद्र माया के घर के बाहर से गुजर रहा था। तभी उसे अंदर से आ रही तेज आवाज़ें सुनाई देती है और रुद्र माया का घर का दरवाज़ा खटखटाता है। दरवाजे पर हुई आहट से अंदर खड़ी चाहत सहम गई थी। वो झाँक कर देखती है तो बाहर रुद्र खड़ा था। चाहत माया की नीली पड़ चुकी लाश को खींचकर सोफे के पीछे सरका देती है और चुटकी बजाते ही खुद माया का रूप लेकर एकदम छोटे से कपड़े पहनकर अपने घर का दरवाज़ा खोलती है। ओह, रुद्र जी, आप मेरे इस गरीब खाने में आइए ना अंदर। तेज साँसें लेती हुई माया रुद्र का हाथ पकड़कर उसे घर के अंदर लाती है। तभी अचानक रुद्र का पाँव ज़मीन पर पड़े माया के मुँह से निकले झाग के ऊपर पड़ता है और वो फिसल जाता है। रुद्र गिरता है कि उससे पहले ही माया बनी हुई चाहत उसे संभाल लेती है। रुद्र माया की बाहों में था। दोनों के बदन एक दूसरे से इस कदर स्पर्श कर रहे थे कि जैसे अभी उनके अंदर बिजली दौड़ने लगे। रुद्र माया की आँखों में जैसे ही देखता है, झट से उठ खड़ा होता है।
वो मुझे ऐसा लगता है कि आप शायद तैयार होकर कहीं जा रही हैं तो शायद ये सही समय नहीं है मिलने का। इसीलिए मैं बाद में आता हूँ माया जी।
रुद्र पलट कर जाने लगता है कि तभी माया उसका हाथ पीछे से थाम कर ज़ोर से खींचती है तो वो माया के शरीर से आ टकराता है। आउच! बहुत सख्त है आप रुद्र जी। और कहाँ जा रहे हैं? मैं तो ये आपके लिए ही तैयार हुई हूँ, पर आप हैं कि मेरी ओर देखते भी नहीं हैं। रुद्र को माया का ये रवैया कुछ अजीब लगता है।
माया, ये तुम ऐसी बहकी बहकी बातें क्यों कर रही हो? तुम तो सब सच जानती हो कि मेरी एक पत्नी है जो अभी घर पर मेरा इंतज़ार कर रही होगी। मुझे अभी उसके साथ होना चाहिए, ना कि तुम्हारे साथ। जाओ, जाकर थोड़े ठीक से कपड़े पहनकर गाँव घुमाओ, तुम्हारा ये चंचल मन शांत हो जाएगा।
इसे तो बस अब तुम ही शांत कर सकते हो रुद्र। ऐसा भी क्या डरना? पत्नी ही वो कोई डायन या चुड़ैल नहीं है।
डायन चुड़ैल या नागिन भी होती तो भी मेरी पत्नी ही होती। इंसान की असली पहचान क्या है? इस बात से रिश्ते नहीं बनते माया, बल्कि वो इंसान आपको कितना जानता है, इस बात पर रिश्ते बनते हैं। और मैं जानता हूँ कि मैं मेरी पत्नी को अंदर बाहर हर तरह से जानता हूँ, और शायद वो भी मुझे जान जाएगी, और शायद उस दिन हमारी आत्मा का मिलन होगा।
ये सुन माया बनी हुई चाहत के हाथ एकदम ही ढीले पड़ जाते हैं। माया मन में सोचती है, ये सब तुम क्या बोल रहे हो रुद्र? तुम कहीं तुम मुझे इन बातों से कमज़ोर तो नहीं बनाना चाह रहे? क्या ये तुम्हारा कोई छल है? नहीं नहीं, ये छल ही होगा। ये सब बातें केवल छल ही होती हैं। मगर मैं अभी घर पर अकेली हूँ, तो मेरे साथ जो चाहे वो कर सकते हो। हम दोनों खूब प्यार भी कर सकते हैं।
<laughs> प्यार? प्यार तो मैं केवल चाहत से ही करता हूँ और करता रहूँगा। मुझे और कुछ नहीं चाहिए। वो है तो फिर मुझे और क्या चाहिए? और हाँ, तुम घर पर अकेली हो, इसी बात की फ़िक्र है। मेरे जाते ही अंदर से कुंडी लगाना मत भूलना। अच्छा, चाहत भी बेचारी घर पर अकेली होगी, ऊपर से वो तो कभी कोई शिकायत तक नहीं करती। मुझे जाना होगा माया, मैं जिस काम के लिए आया था अब लगता है तुम उस काम के लिए ठीक नहीं हो। ख्याल रखो।
और रुद्र दरवाज़ा पटकता हुआ बाहर चला जाता है। उधर माया बनी चाहत की आँखों में ढेरों आँसू थे। जमाने बाद चाहत को ऐसी चाहत फिर से महसूस हुई थी। वो देखते ही देखते फिर से चाहत में बदल जाती है। चाहत आईने के सामने खड़ी होकर रो रही थी। क्या सच में रुद्र मुझसे प्यार करता है? एक कातिल नागिन से? क्या क्या ये कोई ख्वाब है या कोई जाल? तभी चाहत देखती है कि आईने के भीतर उसकी सामान्य परछाई नहीं है, बल्कि आधी नागिन की परछाई बनी हुई है। तो, तो तुम इतना क्या चौंक रही हो? मैं तू ही तो है, तेरा सच ही तो हूँ मैं। लगता है इस लैला मजनू के ड्रामे में तू तेरा सच भूल गई है। सच नहीं, मेरा ऐसा कोई सच नहीं है जिसे मैं भूल जाऊँ या अपना ना सकूँ। पर क्या रुद्र भी अपना सकेगा कि तू ही है वो जहरीली नागिन जो सुहाग रात की आड़ में अपने अंदर जल रही आग को बुझाने के लिए बरसों से कत्ल पर कत्ल करती आ रही है? ये सुन मानो चाहत की ज़ुबान पर तो ताला सा ही लग गया था। <laughs> अभी भी वक्त है नागिन, जो मैं हूँ वो ही तू है, कुछ बदला नहीं है। जा, जाकर उसे डस डाल और खेल खत्म कर दे उसका। ना ज़िंदा रहेगा मजनू तो ना ही ज़िंदा रहेगी तेरे अंदर की लैला। खल्लास कर दे उसे। जा चाहत जा। नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, नहीं। जा नागिन जा, खत्म कर डाल उसे। जा, मार दे रुद्र को, जा।
चाहत अपनी ही आवाज़ और पहचान को देख इतना किलस जाती है कि पास रखे सामान को आईने पर ज़ोर से फेंक कर आईना ही तोड़ देती है और फूट फूट कर रोने लगती है। बस बस बस, बहुत हुआ डसना, अब और नहीं। अब मुझे प्यार चाहिए। मुझे चाहिए कि कोई मेरे चेहरे को सहलाए, मुझे प्यार करे, मेरी भी परवाह करे। रुद्र आज एक नागिन नहीं, एक पत्नी तुम्हारे पास आ रही है। और पलक झपकते ही चाहत वहाँ से गायब होकर रुद्र के घर में बेडरूम में पहुँच जाती है और चुटकी बजाते ही खुद दुल्हन बनकर पूरा कमरा फूलों और कैंडल से सजा डालती है। रुद्र घर में घुसता है तो पूरा घर फूलों से महक रहा था।
हम्म लगता है आज इस नागिन ने कोई सुंदर ही जाल बुना है।
वो कमरे में जाकर देखता है तो चाहत वहाँ पहले से ही घूंघट किए उसकी दुल्हन बन बिस्तर पर उसका इंतज़ार कर रही थी।
आज मैं तेरे चक्कर में नहीं फंसूँगा नागिन।
आज हमारे दरमियान कोई प्रतिशोध की आग नहीं जलेगी रुद्र, आज केवल हम दोनों प्रेम ज्वाला में ही जलेंगे। आज एक नागिन नहीं, तुम्हारी चाहत तुम्हें टूट कर चाहेगी। दोनों एक दूसरे के मन में चल रही बातों से बेखबर थे, मगर उससे बड़ी घटना अभी चाहत का इंतज़ार कर रही थी। सोफे के पीछे पड़ी माया की लाश अचानक वहाँ से गायब हो गई थी और माया के घर में बस हँसी की आवाज़ें गूंज रही थी। <laughs> आज का एपिसोड अंजाम का एपिसोड है तो मिस बिल्कुल नहीं करना, आखिर तक देखना ज़रूरी है। चाहत बिस्तर पर बैठी अपनी चाहत का इंतज़ार कर रही थी कि तभी उसे कुछ बेचैनी सी होती है। ये मेरे भीतर एकदम से कैसी बेचैनी उमड़ पड़ी। ये मुझमें इंसानी भाव कब से घर करने लगे हैं? नहीं, इस बार मैं कुछ भी गलत नहीं होने दूँगी। चाहत और रुद्र के करीब चार गज की दूरी थी। चाहत घूंघट उठाकर रुद्र की ओर मदहोश अखियों से देखती है और अपना हाथ रुद्र की ओर बढ़ाती है। आ जाओ मेरे इतने करीब कि कि हम दोनों के मिलन से निकली हर एक चिंगारी इस पूरे समा के लिए क्षमा बन जाए। रुद्र एक नागिन की मदहोश आवाज़ की ओर खींचा चला जा रहा था कि अचानक दरवाजे की घंटी बजती है और रुद्र वहीं ठहर जाता है। चाहत कुछ समझ पाती कि रुद्र दोनों की सुहागरात को छोड़ दरवाज़ा खोलने जाता है और सामने माया को खड़ा पाता है, जिसका शरीर एकदम नीला पड़ चुका था। उसकी ज़ुबान मानो जैसे चिपक गई हो और आँखों की पुतलियाँ फिरी हुई थी।
माया तुम यहाँ और तुम्हारे साथ ये क्या हो रखा है?
माया लड़खड़ाती रुद्र की बाहों में गिरती है, मगर वहाँ चाहत भी खड़ी थी। माया कांपते हाथों से चाहत की ओर बार बार इशारा कर रही थी।
बोलो माया, किसने किया ये तुम्हारे साथ? कुछ तो बोलो। मैं तो तुमको अच्छा भला घर में छोड़कर आया था।
म, म, मेरे साथ ऐसा करने वाले चाहत चाहत है, तुम्हारी पत्नी ही है वो, जहरीली कातिल नागिन, रुद्र। चाहत दौड़कर माया की गर्दन फिर से डस लेती है, मगर माया तो अपना मुँह खोल चुकी थी और वो इस बार नागिन के वार पर ढेर हो जाती है। रुद्र सुन्न होकर बस देखता ही रह गया, कुछ कर ना सका। मेरा सच बताने जा रही थी तुम रुद्र को, आखिर तुम जालिम मुझे प्यार नसीब क्यों नहीं होने देते? मुझसे दिक्कत क्या है सबकी? तभी चाहत देखती है कि रुद्र उसे कातिल की तरह देख रहा है, जिसकी आँखों में कभी चाहत के लिए प्यार था, आज उन्हीं आँखों में बस सवाल ही तैर रहे थे। रुद्र, मेरी बात सुनो, मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया, मेरी बस एक बार बात सुन लो। रुद्र चाहत के पास जाकर उसका चेहरा ज़ोर से पकड़ता है और भींचते हुए कहता है,
हर वक्त तुम विनाश को साथ लेकर क्यों चलती हो चाहत? क्या कभी तुम्हारे भीतर प्यार पैदा नहीं हो सकता? वो लोग जो बड़े चाव से शादी कर अपनी पत्नियों के साथ ज़िंदगी की पहली रात को प्यार से पूरा तरबतर करना चाहते थे, उन लड़कों को तुमने तुम्हारे जहर से तरबतर कर दिया। क्यों चाहत? आखिर क्यों?
रुद्र के सवाल सुनकर चाहत की आँखों से अश्रु धारा फूट पड़ती है और वो ज़मीन पर अपने घुटने डालकर फूट फूट कर रोने लगती है। प्यार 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 ही तो किया था, लेकिन
लेकिन क्या चाहत? आज तक सबने नागिन को देखा है, सुना है, सुहाग रात के किस्से चलते आए हैं, लेकिन वो नागिन ऐसा करती क्यों है, ये किसी ने जानना ही नहीं चाहा। मेरा विश्वास है, मर्द जात से इतनी नफरत करने के पीछे कोई तो बहुत बड़ी वजह छिपी हुई है चाहत। वही वजह मैं जानना चाहता हूँ। मुझे बताओ, आखिर क्या है तुम्हारी कहानी?
चाहत रुद्र की ओर देखती है। आज तक सबने केवल नागिन के किस्से कहानियाँ ही बनाई है, बताई है, लेकिन उसकी कहानी किसी को जाननी ही नहीं थी। पर आज इतने बरसों बाद किसी ने पहली बार इस नागिन की कहानी जानने की इच्छा जताई थी और चाहत रुद्र की गोद में सर रखकर अपनी कहानी शुरू करती है। ये बात तब की है जब मेरे मन में प्यार जैसे शब्द ने कहीं जन्म भी नहीं लिया था, पर तब कपिल ने मेरे जीवन में दस्तक दी। अनजाने में दिखा कपिल का वो चेहरा चाहत के जहन में मानो छप ही गया था और चाहत अब रोज जंगल में भांति भांति के बहाने लेकर उसे इधर उधर ढूंढती रहती थी। कभी चाहत की किस्मत अच्छी होती तो कपिल उसे दिखाई दे जाता और कभी कभी उसे खाक ही हासिल लगती। ऐसे ही एक दिन चाहत चोर निगाहों से कपिल को ढूंढती फिरती हुई जंगल में दूर तक चली जाती है और तभी उसे सपनों से भी सुंदर एक जगह नज़र आती है, जहाँ रंग बिरंगे फूलों से चारों ओर सजावट थी। पेड़ों से लेकर ज़मीन तक हर जगह बस फूल ही फूल थे। चाहत और कुछ देख पाती कि तभी पीछे से उसकी आँखों पर एक काली पट्टी आती है और चाहत को कोई अपने साथ ले जाता है। छटपटाती हुई चाहत की अचानक आँख खुलती है तो वो देखती है कि वहाँ एक मंडप सजा था, जिसके हवन में अग्नि पहले से ही जल रही थी।
आसपास बहुत से लहराते सांप इधर उधर चल रहे थे। कुछ नागिनें वहाँ खड़ी थी, पर आखिर ये सब था क्या? चाहत अपने सवाल किसी से करती कि तभी मंडप आता हुआ एक नौजवान लड़का उसे नज़र आता है, जो कि कपिल था। ये सब?
ओट से देखने का हक क्या सिर्फ़ तुम्हें ही है चाहत? दिल लगी करने का हक तो हम भी रखते हैं। आखिर नागलोक का सबसे हरफन मौला नाग जो ठहरा, जो भी करता हूँ खुल्लम खुल्ला करता हूँ, चाहे वो आशिकी ही क्यों ना हो।
ये सुनकर वहाँ सब लोग हंसने लगते हैं। कपिल आकर चाहत से उसका हाथ थामने की गुजारिश करता है और चाहत हाथ थाम लेती है।
चोरी चोरी हुए इश्क को क्या आज एक डोर से बाँध लिया जाए? मुझसे शादी करोगी चाहत?
चाहत के लिए ये सब एक ख्वाब जैसा था, जैसे आप एक तरफा प्यार कर रहे थे और फिर वही आकर आपसे शादी करने की बात कह दे। अगर ऐसा हो तो आधी लड़कियाँ और आधे लड़के तो वैसी खुशी से मर जाएँगे। <laughs> यही हालत चाहत की थी। वो मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाती है और चुटकी बजते ही चाहत दुल्हन के जोड़े में आकर कपिल संग सात फेरे ले लेती है। रात का समय था। नागिन चाहत कपिल की सेज पर अपना दिल उसे दिए बैठी थी। कपिल चाहत के करीब आता है और दोनों एक दूसरे की आगोश में आकर हमेशा हमेशा के लिए मिलन की बेला में चूर हो जाते हैं। इससे सुंदर ज़िंदगी कुछ हो ही नहीं सकती। कितनी सुंदर, कितनी सुलझी हुई तुम्हारा साथ है तो मुझे कोई कमी नहीं है कपिल।
मेरे लिए भी तुम काफ़ी हो।
दिन बीतते गए और नाग नागिन का प्यार उफान ले रहा था। हर दिन ऐसा था मानो आज ही नागिन की सुहाग रात है और ये सुंदर दिन बीतते चले गए और एक रोज देखते देखते एक महीना बीत गया कपिल। ये सब कोई सपना तो नहीं है?
नहीं मेरी जान, ये कोई सपना नहीं। और बस, अब तुम्हारा आराम करने का समय आ गया है। जाओ, जाकर कुछ दिन अपने घर हो आओ। तब तक मैं भी दूसरे कामों में मन लगाने की कोशिश
चाहत कपिल की बात पर मुस्कुराते हुए उसे विदा लेकर अपने घर को चली जाती है। उधर चाहत को जाता देख कपिल के चेहरे पर अलग सी रंगत चढ़ाई थी और जो कपिल नज़र आ रहा था उससे एकदम अलग निकलता है। चाहत के जाते ही कपिल की बस्ती में अलग अलग लड़कियों का आना जाना शुरू हो गया था। क्या हुआ कपिल बाबू? तुम हमारे घर का रास्ता भूल गए क्या अब?
अरे गुलाबो, गुलाब महकना छोड़ सकता है, लेकिन कपिल ऐसी बलाओं का रास्ता कभी नहीं भूल सकता।
<laughs> चाहत के पीछे से कपिल की खूब अय्याशी चलती जा रही थी। एक रोज वो अपने दोस्त के साथ बैठा था।
यार कपिल, अपनी पत्नी के साथ रोज रोज प्यार कौन कर सकता है? मैं तो ऊब गया हूँ यार, तो कुछ सुझाव देना।
कपिल उसकी बात पर शैतानी हँसी हंस उसके कान में खुसफुस करता है और दोनों हँसते हैं। अगले दिन चाहत जंगल में नदी के पास कलकल करती नदी को महसूस कर रही थी कि तभी उसे पीछे आकर कोई लपक लेता है।
ये देख चाहत घबरा जाती है। वो पलट कर देखती है तो वहाँ कपिल का वही दोस्त था। चाहत ने उसे उस दिन अपनी शादी में देखा था। चाहत अपने कपड़े ठीक करती है। भाई, आप यहाँ? और ये कैसी हरकत थी?
अरे भाई क्यों बोल रही हो भाभी? मैं तो आपका देवर हूँ, जो प्यार कपिल को देती हो, वो मुझसे भी बांट लो। सुना है बहुत मदहोशी है तुम में।
ना मुराद, चला जा यहाँ से। निकल अभी, वरना मैं कपिल को अभी बुलाऊँगी। चाहत उसे जोरदार चांटा लगाती है। इससे वो और भड़क जाता है।
बुला, जा, बुलाना। वो कपिल ही है जिसने मुझे यहाँ भेजा है। तू जानती क्या है उसके बारे में? अरे वो तो एक लड़की के साथ चार दिन से ज़्यादा टिक नहीं पाता। इसीलिए मेरा मन भी रंगीन करने उसने मुझे यहाँ भेज दिया।
चाहत ये सुनती है तो हिल जाती है। तभी कपिल का दोस्त चाहत के साथ खूब ज़बरदस्ती करता है। आखिर में अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए चाहत नागिन बनकर उसे डस लेती है और मार डालती है। मगर उसे कपिल से इतना प्यार था कि वो उसके दोस्त का विश्वास नहीं करती। चाहत फटाफट कपिल की बस्ती में बिन बताए ही पहुँच जाती है और इस बार बगिया से महकने वाली बस्ती में से हवस की बू आ रही थी। हर ओर अतरंगी लड़कियाँ थी जो बस कपिल की बात कर रही थी। चाहत कपिल के कक्ष की ओर जाती है तो वहाँ कपिल अपने बिस्तर पर पहले से ही एक लड़की के साथ था। जिस बिस्तर पर तुम मुझसे प्यार करते थे कपिल, वहाँ आज कोई और है। तभी वो उन दोनों की बातें सुनती है। जब तुम्हारा मन लड़कियों से इतना भरता है तो उस पागल लड़की से शादी क्यों की?
अरे वो तो बस मेरी जिद का एक शिकार थी। दोस्त से शर्त लगी थी और मैं शर्त जीत गया। लेकिन अब तो वो गले ही पड़ गई यार। अब एक ही लड़की के साथ रोज तो सुहागरात नहीं मना सकता ना। थोड़ा तो स्वाद बदलना ही चाहिए। <laughs>
तो उससे पीछा छुड़ाने के लिए उसे मार दो। कपिल इस बात पर हंसकर हाँ भर देता है। ये देख चाहत के पाँव तले ज़मीन खिसक चुकी थी, पर वो हार नहीं मानती और एक मौका तलाशने लगती है। जब वहाँ से सारी लड़कियाँ जा चुकी थी, तब चाहत अनजान बनकर कपिल के पास पहुँचती है। कपिल और चाहत दोनों ही प्यार करने का ढोंग करते हैं।
थक गई होगी। लो, दूध पी लो।
चाहत जानती थी कि कपिल ने उसमें जहर मिलाया है, लेकिन वो खुद को सजा देने के लिए थोड़ा जहर भी पी लेती है और देखते ही देखते उसे खून की उल्टियाँ होने लगती है।
<laughs> खेल खत्म। खुश। भला टली यार, कितनी चिपकू हो यार तुम। तुम जानती हो, एक औरत बस बिस्तर पर एक ही रात अच्छी लगती है, पर तुम तो मुझसे चिपक ही गई थी। चलो, अब ऊपर जाकर आराम से खुलेआम मुझे ताड़ना।
तभी चाहत जोरों से हंसती है और नागिन रूप में आकर कपिल की गर्दन पर जा बैठती है। मैं सच तो जान गई थी, बस देखना था कि तू कितना और गिरता है। ये जहर मैंने तेरे लिए नहीं, अपने लिए पिया था। मेरी हर गलती के लिए, तेरे साथ मनाई हर सुहाग रात के लिए। और नागिन कपिल को डस लेती है और वो उधर ही तड़प तड़प कर मर जाता है। मगर चाहत का प्रतिशोध अभी भी शांत नहीं हुआ था।
क्यों? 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 क्यों किया तुमने ऐसा कपिल? इस गाँव में तुझ जैसे कितने ही कपिल होंगे, पर मैं नागिन चाहत वचन देती हूँ, मेरी जैसी हर बहन को कि पति के रूप में छिपे उस हर दानव को डसूँगी जो आगे तुम्हें डसने का सोचेगा, और ये सब होगा सुहाग रात के दिन। चाहत की आँख से बह रहे आँसू प्रतिशोध की आग ठंडी होने पर निकलने वाली आग की छींटे ही थे।
तो ये जितने भी लोग मरे थे,
नीच थे ये सब के सब सब नीच थे, धोखेबाज अय्याश थे, सब सिर्फ़ अपनी हवस के लिए शादी कर रहे थे। जो बीवी से पूरी नहीं होती तो बाहर दूसरों की बीवी पर हाथ डालते। इसीलिए वो ऐसा करते कि मैंने पहले ही उन सभी औरतों को बचा लिया।
मैं जानता था चाहत, ऐसा करने वाली नागिन का कोई तो मकसद होगा।
मैं तो तुम्हें भी मारने आई थी, पर तुम सबसे अलग थे और फिर मैं तुम्हें अपना दिल दे बैठी। हाँ, एक पत्थर पिघल गया, देखो। रुद्र चाहत का माथा चूमता है और उसे बाहों में भर लेता है। तभी पीछे से माया उठकर तालियाँ बजाती है और नीले से सामान्य रंग में आ जाती है। कि देख चाहत हैरान थी और रुद्र हंस रहा था। ये कैसे हुआ?
क्यों? जब एक नागिन दुश्मन हो सकती है तो एक नागिन दोस्त भी तो हो सकती है। ये नागिन माया, मेरी खास दोस्त, और तुम्हारी मेरी शादी होने के कुछ दिन बाद मुझे एक मैसेज आया, जिसमें उस लड़की की फ़ोटो थी, जिसे मैंने शादी के लिए बुलवाया था। पर वो लड़की अलग थी और मेरे घर में रह रही लड़की अलग।
तब भी तुमने मुझे गाँव वालों के हवाले क्यों नहीं किया था रुद्र?
क्योंकि मैं तुम्हें महसूस कर सकता था। मैं जानना चाहता था कि आखिर तुम ऐसी क्यों हो गई। क्योंकि तुम्हारे पत्थर जैसे सीने के अंदर छिपे उस दिल की धड़कन मैंने खुद ने सुनी थी चाहत। तो कैसे तुम्हें खुद से दूर कर देता? मैं तो तुम्हें तभी दिल दे बैठा था जो उस मासूम सी लड़की ने मेरे घर की घंटी बजाई थी। नाटक कब असली में प्यार बन गया था, मुझे पता भी ना लगा। और तभी मैं समझ गया था कि नागिन की एंट्री तेरे घर में हो चुकी है ब्रो, वो भी पत्नी बनकर। अब तो नागिन संग ही सुहागरात मनेगी ब्रो।
<laughs> होता है ब्रो, छोटे गाँव में अक्सर जहरीली नागिनें ऐसे ही खेल रचती है। तो आपको कैसी लगी ये प्यार मोहब्बत बदले के तड़के से भरी कहानी? ऐसी ही और भी कहानियों के लिए जुड़े रहें anim stories संग। Thanks for.